ये कहानी है एक ऐसे लड़के की जो अपनी जान बचा कर एक चर्च में सरुन लेता है अब उस चर्च की नन उसके साथ क्या करती है ये हम आज की एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले है हेलो दोस्तो आज हम एक्स्प्लेन करनेवाल है 2007 में रिलिस हुई एक रोमांस कमेडी मुवी जिसका नम है वर्जिन टेरेटरी तो मुवी स्टार्ट होती है 14 वी सताब दी इटली से ये वो समय था जब पूरा इटली बलेक डेथ की चपेट में था हम देखते हैं एक आदमी को जो चर्च में पैंटिंग कर रहा था वो कहता है कि वो इस चर्च में बहुत टाइम से काम कर रहा है लेकिन अभी तक उसे कोई भी पैसे नहीं मिले है इसलिए वो फादर के पास पैसे मागने जाता है पर तब ही उसे पता चलता है कि प्लैक की वज़े से फादर की मौत हो चुकी है ये देखके वो आदमी बहुत नेरास हो जाता है कि अब उसे उसके पैसे नहीं मिलेंगे तब ही उसे वहाँ पड़ी फादर की ड्रेस दिखती है और वो ताय करता है कि अब वो फादर बन जाएगा इसके बाद हम लोरेंजो नाम के ए जर्बीनो के आदमी उसे ढूंड रहे थे इसके बाद हम पैमपिनिया नाम की एक राजकुमारी को देखते हैं पैमपिनिया के माता पीता की प्लेग के चलते मौत हो गए थी इसलिए वो बहुत दुखी थी तब ही वहाँ जर्बीनो आता है पैमपिनिया का अब इस दुनि वो बताता है कि तुम्हारे पास सिर्फ ये घर बचा है अगर तुम ये घर अपने पास रखना चाती हो तो तुम्हें मुसे शादी करनी होगी दूसरी तरफ लोरेंजो अपनी जान बचा कर भाग रहा था क्योंकि चर्बीनो के आदमी उसके पीछे पड़े थे तब ही रा जरूरत तो होगी ही इसलिए वो गुंगा बहरा बनके उस चर्च में रह सकता है और इस तरह से वो जर्बीनों से भी बचा रहेगा वो जर्बीनों के आदमियों को देखके पैड़ पर चड़ जाता है और वो आदमी आगे निकल जाते है लेकिन तभी पैड के टहनी लगती है लोरेंजो को भी अब होच आ गया था पर वो सिर्फ बेहोस होने का नाटक कर रहा था क्योंकि उसे भी ये सब अच्छा लग रहा था तब ही वहाँ नंस की हैड आती है ये दोनों नंस तूसे बताती है कि ये आदमी एक गुंगा बहरा है ये सुनके हैड बहुत होती है यूँकि उन्हें चर्च के काम के लिए एक गुंगा बहरा ही आदमी चाहिए होता है और वो लोरेंजो को काम पर रख लेती है जब लोरेंजो नहा रहा था तब भी उसके पास दो नंस आती है और लोरेंजो के साथ नहाने लगती है लोरेंजो भी गुंगा बहरा ह इस पहना रहती तब उसकी जचल लारेंजो और परती ही और वो उनारेंस से पूचती है कि यह लड़का कोन है नन्स पताती है कि यह गुंगा वह रहा है और ले यस छोपने पास बुलाती है और दोनों जर्जस की वहांचे जाने लगता है पर बाहर एक आदमी उसे बताता है कि पैम्पिनिया कई दिनों से दूसरे सहर में उसका इंतजार कर रही है ये सुनके जर्जस की अब उस सहर की तरफ निकल पड़ता है यहां दो नंस लोरेंजो के पास आती है दरसल लब उने पता चल गया था कि बाकी की नंस लोरेंजो के साथ क्या क्या करती है और वो भी लोरेंजो के साथ वही करना जाती थी लोरेंजो भी इसके लिए मान जाता है दीरे देरे पैम्पिनिया अब लोरेंजो को पसंद करने लगी थी और उसके तरफ अट्रेक्ट होने लगी थी एक दिन पैम squeeze लोरेंज़ो को गाना गाते हुए देख लेती ही और उसे पता जल जाता है कि लोरेंज़ो गुंगा बहरा तो नहीं है एक दिन पैम特ี अके लिए लोरेंज़ो के पास आती है और वो लोरेंजो की आँखों पर पटी बांथी है और उसके बाद अपना नकाब उठा कर करती है कि वो उससे प्यार करती है और वो शादी करने के लिए भी तयार है पैमपिनिया लोरेंजो को किस भी करती है और उसके बाद चली जाती है पर आखों पर पट्टी होने के वज़े से लोरेंजो ये पहचा नहीं पाता कि वो लड़की कौन थी अब कुछ दिनों बाद पेमपेनिया का वहाँ से जाने का टाइम आता है लेकिन जाने से पहले वो हेड को बता देती है कि लोरेंजो गुंगा बहरा नहीं है वो बस नाटक कर रहा है दरसल पेमपेनिया लोरेंजो को किसी और के साथ नहीं देखना चाती थी ये सुनके हेड बहुत गुसा हो जाती है और वो लोरेंजो को उस चर्च से निकाल देती है जब पेंपेनिया अपने घर लोट रही थी तब बाहर उसे लोरेंजो मिलता है वो कहता है कि मुझे भी तुम्हारे साथ ले चलो अब पेंपेनिया तो उसे पहले सही पसंद करती थी इसलिए वो उसे अपने साथ ले लेती है इसके बाद हम जर्जस्की को देखते है जो पेंपेनिया को डोंड रहा था तब ही वो एक लड़की को देखता है और वो उसे बाते करने लगता है वो उस लड़की से पूछता है कि क्या तुम पेंपेनिया को जानती हो क्योंकि मैं रसिया का राजकुमार हूँ और मैं पैम्पेनिया से साधी करने वाला हूँ ये सुनके वो लड़की कहती है कि मैं ही पैम्पेनिया हूँ तो जर्जस की भी मान लेता है कि यही पैम्पेनिया है क्योंकि उसने पहले कभी पेंपिनिया को नहीं देखा था यहां पेंपिनिया लोरेंजो को लेकर गर पुछती है बातों बातों में लोरेंजो बताता है कि जिस चर्च में वो काम करता था वहाँ उसे एक लड़की से प्यार हो गया था वो कहता है कि उस लड़की ने उसके आँखों पर पट्टी बांद के उसे केस किया था और ये भी बताया था कि वो उसे प्यार करती है ये सुनके पेंपेनिया समझ जाती है कि लोरेंजो भी उससे प्यार करता है पेंपेनिया लोरेंजों से पूछती है कि तुम उस लड़की को कैसे भैचानोगे तब लोरेंजों कहता कि मैं किसी न किसी तरह से उसे ढूड लूगा अब यहां पेंपेनिया उसे बताने जा रही थी कि वो ही वो लड़की है कि तब ही वहाँ जर्बिनो आ जाता है कि कल वो उसे शादी करने वाली है लेकिन उसे लोरेंजो को छोड़ना होगा तो चर्वीनों उसकी बात मान लेता है और लोरेंजो को छोड़ देता है और अपने दो आदमियों को फादर को लाने के लिए भेजता है जब फादर आता है तब पैंपिनिया उसे पैसे देती हुए कहती है कि उसे ये शादी नहीं करनी इसलिए जितना हो सके उस शादी को डिले करवा दे तो फादर कहता है कि ठीक है और ये वही आदमी था जो चर्च में पैंटिंग का काम करता था दूसरी तरफ जब जरवीनों के दो आदमी लोरेंजो को लेकर जंगल में जा रहे थे पर यहाँ उनका प्लेन लोरेंजो को मानना था इससे पहले कि वो कुछ कर पाते वो उन्हें पचार देता है लोरेंजो देखता है कि जरजल की पैमपिनिया के पास जा रहा है इसलिए वो भी उसके पीछे जाता है जहां वो देखता है कि लोरेंजो पेंपिनिया के साथ चबर दस्ती साधी कर रहा है तब ही वहाँ जर्जस की भी आ जाता है और उसके पास गन भी थी गन देखकर जर्विनों के गन देखकर जर्विनों डर जाता है और भागने लगता है लोरेंज और जर्जस की दोनों मिलकर जर्विनों के आदमियों को मार देते है और आखिर में लोरेंज और जर्विनों को भी मार देता है पैमपेनिया जर्जस की से कहती है कि वो इसे शादी नहीं कर सकती क्योंकि वो लोरेंजों से प्यार करती है ये कह कर जल दसकी कहता है कि यही मेरी पैंपेनिया है और मैं इसे साधी करूँगा एंड में पैंपेनिया लोरेंजो के पास जाती है और उसे साधी के लिए प्रपोस करती है पर लोरेंजो कहता है कि मैं किसी और से प्यार करता हूं और साधी भी उसी से करूँगा यह सुनके को वी एंड हो जा दिखिए